एक MLE बनता है, वो फिर MLC बनता है, फिर राजिसभा का सदस्य बनता है, और फिर वो जब लोगसभा का सदस्य बनता है तो चार पेंशन लेता है और आपसे कहा जाता है कि हम pension नहीं देंगे क्योंकि अंग्रेजी में चार editor बैठे हैं वो article लिखते हैं कि government को ये बोज नहीं उठाना चाहिए वो पैसा जो सरकार आपके pension में खर्च करती वो पैसा किसको जाता है पांच बड़े उद्योग पतियों को जाता है जब उनका धंदा चौपट हो जाता है तो तो सरकार जनता का tax लेकर जनता का portion पालन portion ना करे और चार उद्योग पति का धंदा डुप जाये तो उनको पांच लाग करोड़ दे और ढ़ाई लाग करोड़ आपके pension पर खर्च ना करे और कहा जाता है कि आप NPS में निवेश करें क्या हम और आप एक ही योगिता रखते हैं मान लिजे कि मेरे पास 10,000 हैं और आपके पास भी 10,000 हैं यहाँ पे 100 लोग हैं सबके पास 10, 10,000 हैं क्या सभी लोग बराबर शमता रखते हैं शेयर बाजार में निवेश कर अपने निवेश को बढ़ाने की उनमें वो शमता है दृष्टी है मुझ में तो नहीं है बहुत सारे लोगों में नहीं होगी क्या उनको छोड़ा जा सकता है इसलिए आपकी मेहनत की कमाई तूटती ज आ रही है और ये प्रक्रिया चली आ रही है लंबे समय से इसी का नतीजा है ये हुआ है कि हम आज इस मोड पर पहुंचे हैं कि हमारी अर्थ विवस्था ठप हुई है नौजवान बेरुजगार हो गया है तो आपकी जो नौकरी है वो व्यापक आर्थिक नीतियों से नौकरी मेरी पचास अजार सदस्यों की नौकरी इसको लेकर आप लड़ते रह जाओगे कोई फाइदा नहीं होगा 17 सितंबर को आपने इतना बड़ा अंदोलन किया कोई फाइदा नहीं हुआ आप मेरी बात को सुनो मेरे बारे में जो या फवाएं फैला रहे हो फैलाते हैं आई टी सेल का यही काम है उनको मालूम है कि मैं बुनियादी सवाल कर रहा हूँ और यह वो सवाल है जो 2017 से उठाने के कारण मेरा मजाक उड़ाया जाता है पर मैं जानता हूँ कि यह गलत हो रहा है इसका शिकार मैं भी हूँ अगर अर्थ विवस्था नहीं बढ़ेग हम जैसे लोग जो उपर जा रहे हैं नीचे सरक के नीचे आ जाएंगे और आप तो आपको तो जीवन में दस साल या पांच साल के लिए उपर जाने का भी मौका नहीं मिलेगा मुझे तो मिला भी लेकिन मेरे जैसे बहुत कम लोग हैं और आप जैसे जो मुझे से जादा काबिल हैं आप लोगों को एक सिस्टम की नीतियों के तहट बर्बाद किया गया आप समझे इस बात को आपको जिसका भी समर्थक रहना है बनिये लेकिन रोजगार के सवाल पर जुनून पैदा कीजिए धर्म के सवाल पर नहीं जाती के सवाल पर नहीं वरना आप बेरोजगारी के दोर से गुजरते हुए बुढ़ापे में जाएंगे और तब आपके लिए वो एक हजार रुपए समाधिक सुरक्षा के लिए होंगे जिसे प्रधान मंत्री ऐसे बताते हैं जैसे एक करोड रुपए उनकी जोली में डाल दिया हो अपना पिंशन बता दें विधायकों का या सांसदों का उसकी तुल्ला में अब आप और हम रिटायर होंगे तो पांच हजार रुपए पिंशन नहीं होगा हमारा हम कैसे जीएंगे ये हमारा सवाल है ऐसा नहीं है कि सरकार के पास पैसा नहीं है अगर सरकार 10-10 लाग करोड रुपए बड़े उद्योग पतियों के बेलाउट पर खर्च कर सकती है जो संख्या में सिर्थ 10 होते हैं या 100 होते हैं तो सारे सरकारी कर्मचारियों को सरकार पेंशन दे सकती है आपने 20 साल का ये दौर बिना पेंशन का देख लिया कई लोगों ने जो ग्रामीन डाक सिवा में काम करते हैं उनके किसी एक बच्चा पाहर के देश में नौकरी करता था उसने लिखा कि ये समस्या बहुत बड़ी है हमारे पिता जी और उनके दोस्तों का की पेंशन नहीं आ रही है आप उठाइए ये 2018 की बात होगी या 19 की बात होगी तो मैं ये स्विभाग को नहीं जानता था तो उस लड़के ने कहा कि मैं न्यूजिलेंड या कहीं हूँ तो मैं कमाकर अपने पिता को भेज देता हूँ पर उन्हें बहुत शर्मिंदगी होती है कि सरकारी नौकरी में 40 साल रहने के बाद भी बुनियादी जरूरतों के लिए बेटे पर निर्भर है अच्छी बात है कि उनका बेटा भेज देता है पर बहुतों के घर में ऐसी पर नाशा करेंगे कब तक होने देंगे इससे आपको क्या मिला यह आपको समझने की जरूरत है इसलिए मुझे लगा कि मुझे नौकरी पर चर्चा करनी चाहिए मैं क्यों पढ़ रहा हूं एक अर्थशागी मेरे काम का हिसा नहीं है दो आज भी दो नेताओं ने कुछ बेहु बेहुआ हूं